पूरी दुनिया में कोरोना वायरस की दहशत के बाद देश के कई राज्यों में हालात बेकाबू हो गए हैं। ऐसे में प्रदेश के बाहर से हजारों हिमाचली लोग अपने घरों को लौट रहे हैं, जिसके लिए प्रदेश सरकार के साथ साथ स्वास्थ्य विभाग ने भी कोरोना वायरस के कारण बिगड़ रहे हालात पर काबू पाने के लिए कोविड 19 आइसोलेशन सेंटर चिन्हित किए हैं, जिसमें Kullu जिला में प्रशासन ने तीन कोविड 19 आइसोलेशन सेंटर चिन्हित किए हैं, जहां पर कोविड 19 आइसोलेशन सेंटर में पॉजिटिव मरीजों को रखा जाएगा।
Kullu जिला में प्रशासन ने तीन कोविड 19 आइसोलेशन सेंटर चिन्हित किए हैं। ढालपुर का क्षेत्रीय आयुर्वेदिक अस्पताल, अखाड़ा बाजार में गुरुद्वारा सिंह साहिब और शमशी में तेगू बेहड़ सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र को चिन्हित किया गया है। यहाँ पर कोरोना पॉजिटिव मरीजों का इलाज किया जाएगा, जिसके लिए स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारियों को ट्रेनिंग दी जा रही है। कोविड 19 वायरस से संक्रमित व्यक्ति के इलाज के दौरान किन किन बातों का ध्यान रखा जाना है, उसके लिए स्वास्थ्य विभाग ने डॉक्टर, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ को ट्रेन किया है। Kullu जिला में अब तक स्वास्थ्य विभाग के 70 कर्मचारियों को ट्रेन किया जा चुका है। स्वास्थ्य विभाग के nodal officer doctor Vikas Dogra ने बताया कि कोरोना वायरस जैसी वैश्विक महामारी ने देश में पैर पसार लिए हैं और प्रदेश में भी कोरोना वायरस के पॉजिटिव मामले बढ़ रहे हैं, जिससे प्रदेश सरकार और केंद्रीय गृह मंत्रालय ने गाइडलाइन जारी कर दी है। उन्होंने कहा कि एक अस्पताल में 16 कर्मचारियों का रोस्टर तैयार किया गया है, जिसमें सभी स्वास्थ्य कर्मचारी तीन शिफ्टों में सात दिन तक सेवाएँ देंगे। इसके अलावा अतिरिक्त स्टाफ को भी ट्रेनिंग दी जा रही है। डॉक्टर विकास डोगरा ने कहा कि जब तक कोरोना वायरस की वैक्सीन तैयार नहीं होती है, लोगों को कोविड 19 वायरस के साथ जीने की आदत डालनी होगी और इसके लिए लोगों को सरकार व प्रशासन द्वारा दिए जाने वाले निर्देशों का पालन करना होगा।
पता है, एक कोरोना महामारी हमारे देश में आ चुकी है, हिमाचल में भी इसके केसेस अब बढ़ रहे हैं। तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट है और स्टेट गवर्नमेंट ने उन्होंने time to time guidelines issue की हैं। उसके हिसाब से अब जो प्लानिंग है उन्होंने इसको तीन हिस्से में तोड़ा है। एक सबसे एक बेसिक वाला जो है वो एक डेडिकेटेड कोविड केयर सेंटर बनेंगे। हमारे Kullu में एक डिस्ट्रिक्ट आयुर्वेदिक हॉस्पिटल है 20 बेड फैसिलिटी वाला, और दूसरा एक हमारा अखाड़ा में जो गुरुद्वारा है जो 50 बेडेड फैसिलिटी है। तो उसमें डॉक्टर हेमंत हैं नोडल अफसर। यहाँ के लिए मैं, मेरा नाम डॉक्टर विकास डोगरा है, डिस्ट्रिक्ट आयुर्वेदिक हॉस्पिटल में जो कोविड केयर सेंटर चल रहा है उसका नोडल अफसर। और एक हमारा डिस्ट्रिक्ट हेल्थ सेंटर चलेगा जो कि तेगुबेड़ हॉस्पिटल है, जिसकी वहाँ के बीएमओ डॉक्टर सपना है नोडल अफसर। तो अब हमें टास्क है कि उसको सेटअप करवाना और वहाँ की मैन पावर वहाँ पे डलवाना और मैन पावर को ट्रेन करना, जो हमारी मेडिकल स्टाफ होगा। तो उसके रिगार्डिंग हम ये ट्रेनिंग्स कर रहे हैं। एक ट्रेनिंग हमने ऑलरेडी आर एच Kullu में कर चुके हैं, जिसमें मैंने अपना फर्स्ट बैच जो ऑलरेडी आठ तारीख से डिस्ट्रिक्ट आयुर्वेदिक हॉस्पिटल में डिप्लॉय हो चुका है, वो फंक्शन करने के करना, कर रहा है और उसको ट्रेन कर चुका हूँ मैं। यहाँ पे अब हमारे पास डिस्ट्रिक्ट आयुर्वेदिक हॉस्पिटल के डॉक्टर्स, जो चार डॉक्टर्स अगली टीम में डिप्लॉय होंगे और उनका नर्स, सपोर्टिंग नर्सिंग स्टाफ, वो यहाँ पे ट्रेन हो रहा है। और जो हमारा डिस्ट्रिक्ट कोविड हेल्थ सेंटर है तेगुबेड़, उसके जो नर्सिंग स्टाफ है प्लस वहाँ के डॉक्टर्स हैं जो जिनके रोस्टर्स ऑलरेडी बन चुके हैं, वो लोग यहाँ पे आके इस ट्रेनिंग को आ, आ, कर रहे हैं।
सिटी चैनल के लिए Kullu से Dalip Thakur की रिपोर्ट।